हेलो एवरीवन, आज मैं लाई हूँ अपनी प्यारी सी फैमिली के लिए एक मज़ेदार टिक्की की रेसिपी। शाम का टाइम हो और ये टिक्की अगर आप बना के खाएंगे तो यकीन मानिए आपको बहुत मज़ा आएगा। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिएगा। अब मैं बताती हूँ कि आप इसको कैसे घर पे बना सकते हैं। सबसे पहले दो बड़े आलू उबाल लीजिए और उनको कद्दूकस कर लीजिए ताकि स्मूथ पेस्ट बनकर तैयार हो जाए। फिर आप एक बड़ी प्याज लीजिए और उसको छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लीजिए। अब 100 ग्राम पनीर लीजिए और उसको भी कद्दूकस कर लीजिए। अगर आप चाहें तो इसको हाथ से भी मैश कर सकते हैं। अब एक कटोरी धनिया पत्ती लीजिए और उसको भी आप बारीक-बारीक काट लीजिए। अब ब्रेड के दो से तीन पीस लीजिए और उसको मिक्सी में चलाकर उसका चूरा कर लीजिए। अब एक आलू, धनिया, ब्रेड इनको एक बाउल में मिला लीजिए। फिर इसमें नमक स्वाद अनुसार, एक छोटा चम्मच जीरा, आधा छोटा चम्मच चाट मसाला मिलाकर इसका एक डोप तैयार कर लीजिए। अब एक प्लेट में पनीर, धनिया पत्ती और प्याज मिलाकर तैयार कीजिए और आलू वाले डोफ की टिक्की को शेप दीजिए और उसके बीच में पनीर अच्छे से भर लीजिए। अब एक कढ़ाई में तेल लीजिए और इन टिक्की को आप मीडियम टू हाई फ्लेम पर फ्राई कर लीजिए। अब जब ये ब्राउन हो जाएं तब आप इसको एक प्लेट में निकाल लीजिए। फिर इसके ऊपर आप दही डाल दीजिए। दही को अच्छे से रई से चला लीजिए ताकि वो स्मूथ हो जाए और उसके बाद ही इसके आप टिक्की पर डालिएगा। फिर आप एक चम्मच हरी चटनी और एक चम्मच लाल चटनी इसके ऊपर डाल दीजिए और हल्का सा नमक और भुना जीरा डाल दीजिए। आप चाहें तो इसके ऊपर थोड़ी सी लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। इसके बाद आप इसके ऊपर नायलॉन वाले सेव डाल दीजिए। फिर बारीक कटी हुई धनिया से सजाकर इसको सर्व कीजिए और फैमिली के साथ एंजॉय कीजिए। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you.